Hello students, my name is Shravan Nishad. आज हम Subscriptions के कुछ एडजस्टमेंट का डिस्कशन कर रहे हैं। Subscription के कुछ एडजस्टमेंट में अगर बोलूँगा तो Subscription में आ, कई टाइप्स के आते हैं, तो स्टूडेंट्स लोग को थोड़ा कंफ्यूजन रहता है। इसके कमेंट्स भी मुझे कुछ वीडियोस पे मिले हैं। सो आई होप कि आपका इस वीडियो में जो Subscription के जो भी डाउट्स होते हैं सब क्लियर हो जाएंगे। सो, बहुत ध्यान से देखना वीडियोस। अगर आपको वीडियोस पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक्स करिए, अपने फ्रेंड्स का शेयर्स करिए, बिकॉज एग्जाम्स आ रहे हैं and I am very sure कि ये एडजस्टमेंट होने के बाद Subscription में कुछ नहीं रह जाएगा, सब क्लियर हो जाएगा आपका। ठीक है, तो चलो Subscription का मैंने यहाँ पे दो टाइप लिखा हुआ है, दोनों टाइप के बारे में मैं अच्छी तरह से डिस्कस करूंगा और हम इसको आज सीख के लेंगे। ठीक है, वीडियो के जैसे ही इस Subscription का सब खत्म हो जाएगा, मैं मटेरियल के बारे में भी बताऊंगा कि अगर स्पोर्ट मटेरियल से रिलेटेड एडजस्टमेंट है तो आप उसको कैसे करेंगे। ठीक है, तो ज़रा ध्यान देना। Subscription जो आपका होता है, सबसे पहला चीज़ तो होता है वो इनकम होता है। तो ये आपका जो एक्सपेंडिचर एंड इनकम अकाउंट आप बनाते हैं तो इनकम साइड में आप Subscription लिख दीजिए। Subscription क्या होता है? इनकम होता है। बहुत ध्यान से देखना। अब आपका जो रिसिप्ट और पेमेंट साइड होता है, ऊपर लिखा रहेगा टॉप में एकदम कि receipt and payment account year end करके लिखा रहेगा। तो मान लीजिए उसका ईयर एंड करके ऐसा दिया हुआ है, क्या थर्टी फर्स्ट मार्च 2013 इस टाइप का दिया रहेगा या जो भी लिखा रहेगा। तो स्टूडेंट्स ये जो ईयर एंड है, अगर ये थर्टी फर्स्ट मार्च 2013 को ख़त्म हो रहा है, इट मीन्स व्हाट कि ये 12 को स्टार्ट हुआ था, 1 अप्रैल को 2012 को, और थर्टी फर्स्ट मार्च को ख़त्म हो रहा है। समझ में आ रहा है आपको? तो ये जो आपका ईयर हुआ that is called current year. ये बहुत ही मायने रखता है Subscription के मामले में। तो ये क्या हो गया आपका करंट ईयर हो गया। अभी आपको ध्यान में रखना है। अब जरा देखो ये सिनारियो को जरा आप देखो, ये थोड़ा अलग है, इसको बाद में ध्यान देना, पहले आप इसके ऊपर ध्यान दे दो। ये सिनारियो में आपको क्या लगता है 2012 जो 13 है ये कहाँ पे है? तो जरा देखो यहाँ पे 12 और 13 है। मतलब मैं कह सकता हूँ this Subscription is related to current years. ये किसका है? करंट ईयर का है। तो इसका जो पोस्टिंग होगा वो इनकम जो आपने बनाया है वहाँ पे होगा। मतलब ये आपका Subscription हो गया करंट ईयर का। समझा रहेगा आपको? अभी जब अगर ये करंट ईयर में आ गया तो बाकी का क्या? तो बाकी का स्टूडेंट्स, ये जो आपका करंट ईयर है इसके ऊपर का जो ईयर होता है उसको पास्ट ईयर बोलते हैं, बराबर? बीत चुका है ना, पास्ट ईयर हो गया। तो करंट ईयर के नीचे वाला ईयर क्या होगा? That is called future year. तो स्टूडेंट्स हमारा जो करंट ईयर का ना, हम सिर्फ उससे डील करते हैं। समझ में आ रहा है क्या? करंट ईयर का ही सिर्फ डील होता है, इनकम जो फॉर्मेट होता है। अब रही बात इसका क्या, तो ये आपका जो होता है एसेट्स में चला जाएगा पास्ट ईयर के। रही बात अभी लास्ट वाले का क्या करना है, तो ये आपका जो होता है, जो करंट ईयर की बैलेंस शीट है ना, उसका लाइबिलिटी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई जो साल चालू नहीं हुआ उसका एडवांस में आपको Subscription किसी ने दे दिया, तो that's why this is your liability. समझ में आ रहा है? और जो साल बीत चुका है वो एसेट्स रहेगा उस साल का अमाउंट। समझ में आ रहा है? सो बहुत ध्यान से देखना। सो ध्यान से, मिडल वाला इनकम, ऊपर वाला पास्ट ईयर की बैलेंस शीट का होता है, ओपनिंग बैलेंस शीट का एसेट होता है, और नीचे वाला जो होता है लाइबिलिटी होता है। कैसा भी रट लो इसको, अगर कुछ डाउट है तो वीडियो पे कमेंट करो, मैं और अच्छा एक्सप्लेनेशन आपको वहाँ पे टाइप करके बताऊंगा या ओरली जैसा रहेगा आपको एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन ध्यान देना इसके ऊपर, ठीक है। अभी बात करते हैं, ये हमारा Subscription करंट ईयर का हो गया ना। इससे रिलेटेड एक एडजस्टमेंट नीचे लिखा है मैंने जो मोस्ट ऑफ द आती है और ये काफ़ी स्टूडेंट्स की फेवरेट एडजस्टमेंट होती है, मेरी तो स्पेशली है, ठीक है। तो देखो क्या होता है, लिखा है करंट ईयर आउटस्टैंडिंग Subscription दस हज़ार, मतलब ये जो था दिया हुआ ये तो था चालीस हज़ार, हाँ भाई ये इनकम है मेरा, लेकिन और दस मिलना चाहिए था, मतलब ये चालीस का ना पचास होना चाहिए था, ऐसा कहना चाहता है एडजस्टमेंट। तो ठीक है ना, यहाँ जितना मिला उतना शो कर दिया बंदे ने, अब जो नहीं मिला वो हम शो करेंगे कि कितना मिलना चाहिए। तो मेरा कहने का मतलब ये क्लियर हो गया आपका, ये दस हज़ार है करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग है। तो करंट ईयर का एनपीओ में क्या होता है मालूम है आपको कि एनपीओ का सम सॉल्व करो, अपने माइंड में सिर्फ इतना रखो करंट ईयर से रिलेटेड कुछ है तो मैं ऐड कर दूंगा, करंट ईयर से रिलेटेड नहीं है तो मैं अगर किसी में ऐड है तो उसमें से माइनस कर दूंगा। समझ में आया? तो ये तो कहीं ऐड ही नहीं है और करंट ईयर का है तो मैं क्या करूंगा, ऐड करूंगा। So now this is my adjustment, add current year Subscription कितना, दस हज़ार, ये दस हज़ार, तो टोटल आउटर कॉलम में कितना जाएगा, पचास हज़ार रुपये। समझ में आया? लेकिन ये तो एडजस्टमेंट है, इसका सेकंड इफेक्ट भी होना चाहिए। सो स्टूडेंट्स ये दस हज़ार जो है अभी भी मिला नहीं है तो आपका एसेट होता है। So now just look it here and this is, इसका जो सेकंड इफेक्ट होता है वो करंट ईयर की बैलेंस शीट में एसेट्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एसेट्स हो जाएगा। सो ये था हमारा छोटा सा एडजस्टमेंट, आई होप आपको समझा रहेगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं ये एडजस्टमेंट का, और इसके बाद हम स्पोर्ट मटेरियल के बारे में बताएंगे कि उसको एक्सपेंडिचर साइड में कैसे करना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या बोला है, थोड़ा सा अलग है यहाँ, ये अलग-अलग था, ये सब जंबल है एक साथ में, ठीक है। बोलता है Subscription कितना है, नाइन्टी थाउजेंड है। तो हम सबसे पहले इसको रफ कर देते हैं, ये हमारा एक टाइप हो गया, हम दूसरे टाइप की तरफ बढ़ रहे हैं। देखो क्या कहना चाहता है, Subscription है नाइन्टी थाउजेंड, तो मैंने कहा ना Subscription अपना क्या है, इनकम है, हम उसको कहाँ पे ला के रखेंगे, इनकम में ला के रखेंगे। तो अभी हम यहाँ पे Subscription की जगह पे लिखने जा रहे हैं कितना, नाइन्टी थाउजेंड। समझा आपको? Subscription हमारा इनकम है, नाइन्टी थाउजेंड लिख दिया मैंने। अब आगे क्या हो रहा है, वेल डिस्कस here. कहता है इंक्लूड लास्ट ईयर, इसमें ना इंक्लूड है लास्ट ईयर का दो हज़ार और नेक्स्ट ईयर का आठ हज़ार। मतलब लास्ट ईयर जो, जो हमारा करंट ईयर है, इसके पहले जो साल चल रहा था उसका दो हज़ार इसी में इंक्लूड है। हमने क्या कहा अभी ये वाली एडजस्टमेंट में, भाई एनपीओ कहता है कि हमारे जो भी करंट ईयर में किसी चीज़ का इंक्लूड है, चाहे वो आने वाला साल हो या जो आपका बीत गया साल वो हो, आप उसको माइनस कर दो। तो दो हज़ार इंक्लूड है जो साल गया, आठ हज़ार इंक्लूड है जो सर आने वाला है, मतलब सारे पैसे इसी में टोटल करके बता दिए गए। तो निकालो उनको बाहर, घर से बाहर निकाल दो उनको। तो ध्यान से, ये जो साल बीत चुका उसका है तो हम लेस करेंगे, लेस लास्ट ईयर Subscription कितना, दो हज़ार। आंसर कितना आएगा अपना यहाँ पे, now eighty eight thousand. This is my answer. ठीक है, अब क्या कहता है, आठ हज़ार रुपया क्या है जो साल आया नहीं अभी तक, मतलब फ्यूचर ईयर का इसी में डाल दिया आपने। सबसे पहले निकालो उसको, लेस क्या, फ्यूचर ईयर Subscription आठ हज़ार इंक्लूड है इसलिए मैं माइनस कर रहा हूँ स्टूडेंट्स। तो आंसर अपना कितना आएगा यहाँ पे, आपका आंसर हो जाएगा दैट इज एटी थाउजेंड। ठीक है, ये आपका एटी थाउजेंड हो जाएगा। बट ये जो दो चीज़ माइनस हुई है, this one and this one, इनका सेकंड इफेक्ट भी आना चाहिए ना, बिकॉज यहाँ पे बोला मगर वो एडजस्टमेंट के टाइप का है। सो देखो स्टूडेंट, सेम जो मैंने यहाँ बताया था, जो आपका बीत चुका साल है वो चला जाता है किधर, एसेट्स में। कौन से एसेट्स में, ये ओपनिंग एसेट्स में। हाँ, ओपनिंग का जो बैलेंस शीट होता है ना, ओपनिंग के बैलेंस शीट के एसेट में जाता है। जो एडवांस मिल गया वो क्लोजिंग ईयर के बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड में जाता है। समझ गए आप लोग क्या होता है, अलग-अलग दिया तो कैसे सॉल्व करने का, सब एक में जंबल करके दिया तो कैसे सॉल्व करने का। ठीक है, अब हम बात करते हैं, इसका भी एक एडजस्टमेंट और दिया है। कहता है, बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, बहुत ध्यान से देखना। कहता है हमारे पास अभी पता चल गया कि करंट ईयर का ये अस्सी हज़ार है, समझा। यहाँ पे कहता है कि अपने पास जो है दस हज़ार मेंबर है, एक मेंबर पेइंग एनुअल Subscription कितना, हंड्रेड। तो अभी अपना आंसर होना कितना चाहिए था, दस हज़ार मल्टीप्लाई बाय सौ, आंसर होना चाहिए था वन लाख। लेकिन अपने पास तो सिर्फ अस्सी है। इसका ये कहने का मतलब होता है कि अस्सी की जगह पे उसको सौ करो, मतलब करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग फिर कितना हो गया, बीस हज़ार हो गया। सो स्टूडेंट्स यहाँ डायरेक्ट दिया था, कभी-कभी ऐसा निकालना पड़ता है। आंसर आपको पता चल गया कि हाँ भाई करंट ईयर का अपना अस्सी हज़ार अभी तक बचा है, लेकिन एडजस्टमेंट कहता नहीं करंट ईयर का एक लाख होना चाहिए। तो जो डिफरेंट है that is your outstanding for the current year. तो हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग कितना है, बीस हज़ार। टोटल एक लाख बाहर आना चाहिए, इसके वजह से हमको ऐसा करना पड़ा। समझ में आया? अब ये जो बीस हज़ार है, ये जो बीस हज़ार है, इसका सेकंड इफेक्ट क्या होगा, जो हमारा इसके पहले वाले में हुआ था, करंट ईयर का है ना भाई, तो ये करंट ईयर के एसेट साइड में जाएगा, मगर किधर, बैलेंस शीट के एसेट साइड में। समझ में आया आपको? So student, this is a small two adjustment and both are the similar and related to one, that is a Subscription. उससे रिलेटेड मैंने एक्सप्लेन किया, आई होप आपको समझा रहेगा। Now talking about the material, आपको स्पोर्ट्स मटेरियल आता है, या मैं कहूँगा तो स्टेशनरी करके आता है, ओपनिंग स्टेशनरी है, क्लोजिंग है, तो करना क्या है, ठीक है। सो स्टूडेंट बहुत ध्यान से देखना क्या होता है।
आपको मालूम है, आपको ये तो रिसिप्ट साइड की चीज़ें थी, पेमेंट साइड की मैं बात कर रहा हूँ। पेमेंट में आपको ऐसा लिखा जाता है क्या, स्पोर्ट मटेरियल कितने का है, छः हज़ार का है, समझ गए। एडजस्टमेंट में बोलता है कि ओपनिंग का स्पोर्ट मटेरियल जो है वो दो हज़ार है और क्लोजिंग का स्पोर्ट मटेरियल जो है वो तीन हज़ार है। ज़रा ध्यान से देखना, ये एडजस्टमेंट है, ऐसा लिख के देगा, पेमेंट में दिया रहेगा एक स्पोर्ट मटेरियल छः हज़ार, ओपनिंग का स्पोर्ट मटेरियल दिया रहेगा दो हज़ार और आपका क्लोजिंग का स्पोर्ट मटेरियल दिया जाएगा ऐसा तीन हज़ार, कुछ भी ऐसा दिया जाएगा। तो सबसे पहला चीज़ होता है स्पोर्ट मटेरियल जो होता है इट्स एक्सपेंस। पहले एडजस्टमेंट करने से पहले इसको फाइंड आउट करो वो चीज़ है क्या, तो this is your expense. Expense है तो एक्सपेंडिचर में मैं लिखूंगा क्या, ये लिखूंगा मैं यहाँ पे स्पोर्ट्स मटेरियल कितना, सबसे पहले start from the beginning, opening कितना था, ओपनिंग कितना अपना दो हज़ार, ये रहा दो हज़ार। अब सवाल होता है जो पेमेंट में होता है ना उसको परचेस बोला जाता है, तो उसको ऐड कर देने का। ये रहा परचेज ऑफ रॉ मटेरियल, कितने का परचेस किया आप उन लोगों ने, छः हज़ार का, तो टोटल अमाउंट कितना हुआ आठ हज़ार, राइट। दो हज़ार अपने पास मटेरियल था पहले का, छः और परचेस किया तो टोटल आठ हज़ार का मटेरियल अपने पास हो गया। लेकिन जैसे ही आपका जो एनपीओ का जो ईयर एंड है वो ख़त्म होता है, वो कहता है अभी भी क्लोजिंग मटेरियल तीन का बचा है, तीन का स्पोर्ट मटेरियल अभी भी बचा है। तो सवाल ये होता है कि अभी भी तीन का बचा है तो खर्च कितना हो गया। तो आप क्या करो, अगर ओपनिंग ऐड कर रहे हो तो क्लोजिंग को माइनस किया जाता है। क्लोजिंग स्पोर्ट्स मटेरियल कितना है अपना तीन हज़ार, ये रहा तीन हज़ार, तो बाहर कितना जाएगा फाइव थाउजेंड, कितना जाएगा फाइव थाउजेंड। तो कहने का ये मतलब हुआ कि पहले दो हज़ार स्पोर्ट मटेरियल था, फिर छः हज़ार क्या क्या परचेस किया, तो टोटल अपने पास इतना मटेरियल हो गया स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो भी एक्सपेंस में रहते रहेंगे। फिर तीन हज़ार बच गया अगले साल के लिए, तो बच गया मतलब खर्चा तो सिर्फ पाँच ही हुआ रहेगा ना। तो हमारा काम होता है ये निकालना कि एग्जैक्ट स्पोर्ट मटेरियल यूटिलाइज कितना हुआ और बचा कितना, और जो बचा है, जो बचा है उसका सेकेंड इफेक्ट होता है, दिस इज योर एसेट्स, ये आप नेक्स्ट ईयर के लिए यूज़ कर सकते हैं, ये आपका एसेट्स होता है। जो ओपनिंग का स्पोर्ट मटेरियल होता है वो भी एसेट्स होता है, ये भी एसेट्स होता है, लेकिन ये ओपनिंग बैलेंस शीट का होता है, और ये जो होता है ये क्लोजिंग बैलेंस शीट का होता है। कौन सा, जो ये क्लोजिंग वाला रहता है। तो students, this is all about the three adjustment, three in the sense two are similar but one is a different, but a very major adjustment. Most of the students getting confused in that particular adjustment, so please be focus on this video. एक दो बार आप देखो, समझ, समझ जाएगा आपको, कुछ और नहीं आता तो प्लीज़ video पे कमेंट करो।